दोस्तों पीपल ऑफ रिपब्लिक China की एम्बेसी थी न्यूजीलैंड के कैपिटल वेलिंगटन के अंदर, जहां पर जब उन्होंने वो जगह खाली करी तो उन्होंने लैंडलॉर्ड को वो खर्चा ही नहीं दिया जो कि दिया जाता है जब भी कोई किराएदार घर छोड़ता है, क्योंकि वो काफ़ी सारा डैमेज कर देता है उस प्रॉपर्टी को। तो उस डैमेज को रिकवर करने के लिए कुछ कॉस्ट लगती है, तो वो China की एम्बेसी ने ही नहीं दिए। नौ सौ डॉलर बनते थे जो कि india के करीबन सत्तर हज़ार रुपये हो जाते, जो कि इन्होंने कहा ना ना हम नहीं दे रहे, और छुपके से ये निकल गए पतली गली से, जहाँ पर लैंडलॉर्ड अब कह रहा है कि भाई ये गए कहाँ आखिर। अब यही सेम चीज़ यूरोपियन यूनियन के डेलीगेशन ने भी करी थी दो हज़ार अट्ठारह के वक्त में, जब इन्होंने बीस हज़ार US dollar including the damage of property वो पे ही नहीं किया था लैंडलॉर्ड को, और ये भी पतली गली से निकल गए थे। अब न्यूजीलैंड का तो मुझे ऐसा लगता है कि ये उनकी किस्मत में लिखा हुआ है, क्योंकि अमेरिकन डिप्लोमेट भी ऐसा ही करके चला गया था, वो भी पतली गली से निकल गया दस हज़ार यूएस डॉलर दिए बगैर। तो कईयों ने तो ये भी कह रखा है, जो भी ये बड़े बड़े लोग होते हैं ना, किसी की एम्बेसी, किसी के डेलीगेट, मतलब कोई भी हो, इनको तो देना ही नहीं चाहिए, क्योंकि अपनी पावर का मिसयूज़ करके निकल जाते हैं कि भैया हम बहुत बड़े लोग हैं तो मतलब हम दे देंगे तुम्हें, ऐसे थोड़ी ना चोर हैं हम, कोई जा रहे हैं और निकल जाते हैं फिर ये। दोस्तों आप में से कितने लोगों के व्हाट्सअप पे अलग अलग अकाउंट मौजूद हैं? होते हैं हम में से बहुत सारे लोग, लेकिन कुछ लोग व्हाट्सअप बिजनेस का यूज़ कर लेते हैं एक ही मोबाइल में व्हाट्सअप को without log in and log out use करने के लिए। तो एक व्हाट्सअप बिजनेस चला रहा है, एक व्हाट्सअप नॉर्मल वाला चला रहा है। तो अब आप नॉर्मल वाले व्हाट्सअप पे भी मल्टीपल अकाउंट बना सकते हो अगर आपके अलग अलग नंबर हैं तो। अगर आपके दो सिम हैं और दोनों पे ही आपका Whatsapp Account है तो आपको लॉग इन लॉग आउट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप बस स्विच कर सकते हो अपने अकाउंट को। जिस तरीके से Instagram के ऊपर आप अपने डिफरेंट प्रोफाइल पे स्विच हो जाते हो, इसी तरीके से व्हाट्सअप पे भी अब किया जा सकता है, लेकिन इसकी अपडेट आने में भी थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अनाउंसमेंट हो चुकी है कि इस तरीके की चीज़ें आने वाली हैं। दोस्तों वंदे भारत ट्रेन इस वक्त में india की one of the fastest train है, जिसके अंदर आप बैठ के कहीं भी कुछ ही घंटों में पहुंच जाते हो। लेकिन अब इसका Vande Bharat Sleeper मॉडल भी तैयार किया जा रहा है, जिसका फर्स्ट प्रोटोटाइप रिलीज कर दिया गया है Bengaluru based Bharat earth mover company द्वारा, जिन्होंने कुछ इस तरीके का बनाया जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा आपको बढ़िया लग सकता है। इसके अंदर मोबाइल चार्जिंग पॉइंट भी होगा और इसके अंदर नेक्स्ट स्टेशन का भी आपको पता लगता रहेगा, क्योंकि डिस्प्ले के अंदर दिखाते रहेंगे कि नेक्स्ट स्टेशन कौन सा आने वाला है। और इसी के साथ साथ इसमें सेपरेट कंपार्टमेंट भी होंगे जो कि आप अपनी पूरी फैमिली के लिए भी रिजर्व कर सकते हो। और इसकी सीटिंग भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की बताई जा रही है और ओवरऑल ये जो मतलब बैठने वाली सीट भी होगी तो वो भी बढ़िया क्वालिटी की ही होगी इसमें अगर लगी होगी, वरना ये पूरी की पूरी स्लीपर क्लास ही होने वाली है। दोस्तों डायबिटीज़ का पता लगाने के लिए लोग डायबिटीज़ का टेस्ट करवाते हैं और उसके बाद में रिजल्ट आता है, उसको लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर डॉक्टर इस बात का कंफर्मेशन देता है कि आपको हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन अब एक कंपनी है जिसका नाम है क्लिक लैब्स, उन्होंने कहा है कि हमने डायबिटीज़ डायग्नोज करने का एक नया तरीका निकाल दिया है, जिससे कि आपको बस अपने मोबाइल के अंदर बोलना पड़ेगा कुछ सेकंड के लिए और वो बता देगा आपको टाइप वन डायबिटीज़ है या टाइप टू डायबिटीज़ है, क्योंकि इन दोनों का ही ये पता लगा सकते हैं। और इसके अंदर आपको अपना एज, सेक्स, हाइट, वेट ये सब डाल के कुछ सेकंड के लिए बात करनी होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, जो कि फिर पता लगा पाएगी कि आपको डायबिटीज़ की बीमारी है या फिर नहीं है। लेकिन मेन मुद्दा पता है क्या आता है? मेन मुद्दा आता है एक्यूरेसी का। तो इन्होंने कहा कि भैया इसकी एक्यूरेसी ना 89% है, भैया 89% एक्यूरेसी है तो कोई बंदा क्यों पंगे ले इसके साथ में, क्योंकि 11% तो ये गलत है ना। और वही बात है कि भैया जो बैक्टीरियल सोप होते हैं वो बोल देते हैं 99.9% ये एक्यूरेट है, लेकिन वो खेल जाते हैं 0.1% के अंदर, अगर कुछ निकल भी गया तो कहते हैं भैया 0.1% में आता होगा ये बैक्टीरिया, जिसकी वजह से ये अपने हाथ से गया नहीं। तो बस वही बात है इनकी भी, तो क्यों कोई इसको यूज़ करेगा, इससे बढ़िया कोई लैब में टेस्ट नहीं करवा लेगा, वो 100% एक्यूरेट आएगा। दोस्तों india ने अनवील कर दिया है टॉलेस्ट नेशनल फ्लैग, जो कि अटारी वाघा बॉर्डर के ऊपर उन्होंने लगाया है। 418 फीट ऊंचा है और इसको बनाने में साढ़े तीन करोड़ रुपए लगे हैं। अब ये देखकर पाकिस्तान भी शायद सोचने लगे कि अरे हमें भी कुछ ना कुछ करना चाहिए और हम भी पैसा वैसा लगाने के बाद में इससे भी ऊंचा एक फ्लैग लगा देंगे। तो ये एक नॉन स्टॉपेबल वॉर है, जो कि अगर भैया चढ़ जाए कि भाई हमें इनसे ऊंचा लगाना है, फिर india वाले कह ले भाई हम तेरे से ऊंचा लगाएंगे, फिर वो कहे मैं तेरे से, मतलब ये अनस्टॉपेबल वॉर है जो कि चलती रहेगी। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि इस दुनिया का सबसे पंचुअल एयरपोर्ट कौन सा होगा, तो आप में से शायद कई लोग कहते हैं यूएस का कोई होगा या फिर किसी और वेस्टर्न कंट्री का होगा, लेकिन मैं बता दूं ये इंडियन एयरपोर्ट है जो कि बेंगलुरु से आता है, जिसका नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये लगातार तीसरे महीने दुनिया का सबसे पंचुअल एयरपोर्ट आया है, जिसने अगर टाइम दे रखा है कि भैया इस टाइम पर हमारी फ़्लाइट लैंड होगी या टेक ऑफ होगी, उसमें बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी है, मतलब 87% से लेकर 89% के बीच में हम रहे हैं लगातार तीन महीनों तक, जिसकी वजह से ये अवार्ड इंडियन एयरपोर्ट को मिला है जो कि बेंगलुरु के अंदर है। दोस्तों इंटरनेट के ऊपर आपने कई सारी गोल्ड डिगर देखी होंगी, कई सारी शॉकिंग वीडियोस भी देखी होंगी, लेकिन इससे ज़्यादा शॉकिंग कुछ नहीं देखी होगी कि मिशिगन के एक क्लब के अंदर एक महिला अपनी न्यू डेट के लिए भी इंची टेप लेके घूम रही है कि अगर इस हाइट का लड़का मुझे मिलता है तो ही मैं उसको डेट करूँगी, वरना करूँगी ही नहीं। हालांकि आप कहोगे ये तो भाई अजीब सा है, लेकिन आपको अगर याद हो अक्षय कुमार की वाइफ ट्विंकल खन्ना ने भी अक्षय कुमार की पूरी मेडिकल हिस्ट्री जानी थी, उनके फादर की हिस्ट्री, उनकी मदर की हिस्ट्री, फिर दादा की, पर परदादा की, मतलब इस तरीके से जानने की कोशिश करी थी कि किसको क्या बीमारी थी और क्या रीज़न था उनकी डेथ का, तब जाके उन्होंने शादी करी थी कि हाँ भाई इनकी मेडिकल हिस्ट्री ठीक है, कोई मेजर बीमारी नहीं है, जैसे कि कंटिन्यू होती चली जाती है ना जेनेटिकली वो बीमारी, तो वो नहीं है। इसके बाद में उन्होंने शादी करी थी। तो भैया ये भी ठीक है, फिर ये भी गलत नहीं है।